नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr arpana. स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस चैनल में हम लोग बात करते हैं कि कैसे homeopathy की दवाइयाँ हम लोगों को अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में, अलग-अलग बीमारियों में मदद कर सकती है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे इम्यूनिटी के बारे में। तो इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या है, कैसे हम अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बचा सकते हैं, homeopathy की कौन सी दवाइयाँ हैं जो आप लोगों को इसमें मदद कर सकती है। तो दोस्तों, इसी बारे में आज हम लोग बात करेंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को अवश्य प्रेस कर दें ताकि आप अपडेटेड रहें। मैं जब भी कोई वीडियो पब्लिश करती हूँ आप उसे मिस नहीं करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, इम्यूनिटी और homeopathy. तो दोस्तों, ये इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता ये क्या है? हमारे बॉडी की जो इम्यूनिटी है ये बनती है हमारे जीवन शैली से, हमारे लाइफस्टाइल से, हमारे खान-पान से, हमारा स्ट्रेस लेवल या कितना तनाव हमारे लाइफ में है और हम किस तरह से ऐसे सिचुएशन में हम रिएक्ट करते हैं, कितना स्ट्रेस हम अपने आप पर लेते हैं, कितना स्ट्रेस से हम प्रभावित होते हैं, हमारी नींद कैसी है। तो अगर आपकी अच्छी नींद है तो डेफिनेटली आपकी जो इम्यूनिटी है वो अच्छी है। आप जितना भी रिफाइंड खाना या पैकेज्ड खाना इनसे दूर रहेंगे और नेचुरल चीज़ों का सेवन करेंगे, सीजनल फ्रूट्स, वेजिटेबल्स इनका सेवन करेंगे, उतनी ही आपकी जो इम्यूनिटी है या रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो आपकी अच्छी रहती है। अगर आप किसी तरह की कोई क्रॉनिक बीमारी से सफ़र कर रहे हैं, लंबे टाइम से मेडिकेशंस ले रहे हैं, स्ट्रॉन्ग मेडिकेशंस आप कुछ ले रहे हैं, तो इन सब चीज़ों से भी आपका जो ओवरऑल इम्यूनिटी है वो सफ़र कर सकता है। तो चलिए बात करते हैं कि अगर हमें अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है तो क्या करना है। तो सबसे पहले आपको अपने लाइफ से स्ट्रेस को हटाना है, तनाव को हटाना है और स्ट्रेसफुल सिचुएशन में अपने आप पे आप उस स्ट्रेस को हावी ना होने दें या स्ट्रेस से आप प्रभावित ना हो। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि हम स्ट्रेस को कंट्रोल नहीं कर सकते बट स्ट्रेस से हम इफ़ेक्ट नहीं हो वो हम कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। आप अपने रूटीन में, आप अपने लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस लाए, रेगुलर एक्सरसाइज करें, अच्छा खाएं पिए। ज़रूरी नहीं है कि हमेशा पैकेज्ड खाना ही टेस्टी होता है और घर का खाना टेस्टी नहीं होता, तो घर का खाना खाएं, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स, वेजिटेबल इनका सेवन करें और पैकेज्ड खाना या रिफाइंड खाने से दूर रहें।
आपकी नींद अच्छी होनी चाहिए, तो एक प्रॉपर टाइम में सोने जाना ये बहुत ज़रूरी है। आपकी नींद जितनी अच्छी होती है उतना ही आपका बॉडी नेक्स्ट डे के लिए अच्छा प्रिपेयर होता है। तो आप जब सोते हैं तो आपके बॉडी के जितने भी सेल्स हैं, टिश्यूज़ हैं, सब रिलैक्स होते हैं और रिजुविनेट होते हैं ताकि वो प्रॉपरली अपना काम कर सके। आपकी नींद अच्छी होनी चाहिए। आप जितना अच्छा सोते हैं, आपकी स्लीप क्वालिटी जितनी अच्छी होती है, उतना ही आपका बॉडी रिजुविनेट होता है और उतना ही बेहतर आप अपना काम कर सकते हैं। तो ये है हमारे कुछ बेसिक स्टेप्स। अब बात करते हैं homeopathy की कौन सी दवाइयाँ हैं जो आपको मदद कर सकती है। दोस्तों, हमारी सबसे पहली मेडिसिन जिसके बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी वो है जेलसीमियम। अब जेलसीमियम जो हमारी दवा है ये आपको मदद करती है जब बॉडी में एक लेथार्जी होता है, एक ड्राउजी फीलिंग होती है, नींद आ रही है, बॉडी में एकदम सुस्ती सी छाई हुई है, एक फीवरिश फीलिंग है, बुखार तो नहीं है पर बुखार की फीलिंग बनी हुई है, इतना ज़्यादा ड्राउजी लगता है तो कई बार ऐसा फील होता है कि आंखें भी खोल नहीं पा रहे हैं, जो आईलिड्स हैं उनको खोल नहीं पा रहे हैं, आईलिड्स अपने आप ही बंद हो रही हैं, इतनी ज़्यादा वीकनेस हो रही है, इतना ज़्यादा ड्राउजीनेस फील हो रहा है, सर्दी है, ज़ुकाम है, गले में खराश है, स्क्रैची थ्रोट आप लोगों को हो रहा है, नींद आ रही है, बार बार ही मन कर रहा है कि सो जाएं, तो ऐसे में जेलसीमियम एक दवा है जो आपकी इम्यूनिटी को दुरुस्त करने में और ऐसे कंडीशन से निकलने में आपको मदद कर सकती है। फ्लू, फ्लू लाइक सिम्टम्स में भी जेलसीमियम एक बहुत अच्छी दवा है। आपको ड्राउजी फील हो रहा है, सर में चक्कर आ रहा है, सर में भारीपन हो रहा है, बैठ कर उठ रहे हैं तो लग रहा है कि सर घूम गया, तो ऐसी जो एक फीलिंग हो रही है, इसमें भी जेलसीमियम एक बहुत ही अच्छी दवा है। आपको मांसपेशियों में भी कमज़ोरी का महसूस हो रहा है, मस्कुलर वीकनेस, मस्कुलर पेन, ऐसे लग रहा है कि हाथ पैर लड़खड़ा रहे हैं, ट्रेमलिंग की फीलिंग हो रही है, तो ऐसे स्थिति में जेलसीमियम को 30 पोटेंसी में आप लोग ले सकते हैं। इसकी कुछ डोज आप लेंगे तो जो बॉडी में एक वीकनेस सेट इन हो गया है, एक लेथार्जी, एक सुस्तीपन आ गई है, उससे आप उभर सकते हैं। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है Arsenic Album. Arsenic Album में हम क्या देखते हैं, अगर कहीं पे आपने कुछ खाया पिया जो फ्रेश नहीं था या स्टेल था या फूड पॉइजनिंग के लक्षण दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा लूज मोशंस हो रहे हैं, वॉमिटिंग हो रही है, तो ऐसे में Arsenic Album दवा का प्रयोग कर सकते हैं।
Arsenic album में एक बहुत ज़्यादा बेचैनी होती है, रेस्टलेसनेस होती है, घबराहट होती है, फियर होता है। तो सर्दी ज़ुकाम भी हुआ तो एकदम से मन में डर बैठ जाता है, फियर हो रहा है कि मुझे क्या हो गया, क्या होगा, क्या मैं बचूंगा, क्या मैं नहीं बचूंगा। तो ऐसी एक फीलिंग, एक फियर सेट इन हो जाती है। बहुत ज़्यादा मेंटल रेस्टलेसनेस या मेंटल बेचैनी होने लगती है। पेशेंट पानी पीता है, घूट घूट करके पानी पीता है, एक बारी में पानी भी नहीं पीता है। तो इस तरह की जब बेचैनी सेट इन हो जाती है, रेस्टलेसनेस सेट इन हो जाता है, तो Arsenic Album एक बहुत अच्छी दवा है। बहुत ज़्यादा थकावट का महसूस होता है, बॉडी से डिहाइड्रेशन हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है, लूज मोशंस हो रही है, इसकी वजह से भी एक एग्जॉशन का महसूस होता है। खांसी भी हो सकती है, खांसी के साथ वाइट फ्रॉदी बलगम वगैरह जाना इसके लक्षण हैं। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो Arsenic Album 30 के कुछ डोजेज़ अगर आप लेते हैं तो ऐसी समस्या से आप उभर सकते हैं और आप फिर से फिट एंड फाइन फील कर सकते हैं। दोस्तों, जो हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है वो है ऑसिलोकॉक्सिनम। ये जो दवा है ऑसिलोकॉक्सिनम, इसको हम होम्योपैथिक एंटी फ्लू मेडिसिन भी हम कह सकते हैं। तो ये जो दवा है ये आपको मदद करती है जब आप लोगों को अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आपको होता है, गले में खराश हो रही है, छींकें आ रही हैं। कई बार हम देखते हैं अगर सीजनल आप लोगों को प्रॉब्लम होती है, पीरियोडिकल प्रॉब्लम आप लोगों को हो रही है, हर साल एक टाइम पे तबीयत ख़राब होती है, सर्दी ज़ुकाम हो जाता है, साइनोसाइटिस हो जाता है, सर में दर्द हो रहा है और लगातार ये चीज़ चल रही है, काफ़ी सालों से ये प्रॉब्लम चल रही है, तो ऐसे में आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट अप करने में और ये जो रिकरेंट इन्फेक्शन हो रहा है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो रहा है, सर में दर्द हो रहा है, साइनोसाइटिस हो रहा है, छींकें लगातार आ रही है, ऐसे सिचुएशन में ऑसिलोकॉक्सिनम मेडिसिन आपको मदद कर सकती है। इसको 200 पोटेंसी में ले सकते हैं, कुछ डोजेज इसकी लेंगे तो ऐसे सिचुएशन को आप अवॉइड कर सकते हैं। दोस्तों, अगली हमारी मेडिसिन है एलियम सेपा। ये जो एलियम सेपा मेडिसिन है ये बनती है अनियन से। तो अगर प्याज कभी काटा है आप लोगों ने तो कैसे आंखों से पानी आने लगता है, ठीक इसी तरह का हम एलर्जिक मैनिफेस्टेशन जब देखते हैं, छींकें आ रही है, लगातार स्नीजिंग हो रही है, स्नीजिंग हो रही है, गले में खराश है, ऐसा लग रहा है कि नाक में कुछ भारी सा है, कुछ कंजेशन है, कुछ एक वेट है, तो ऐसी कांस्टेंट स्नीजिंग और ऐसा कांस्टेंट हैवीनेस की फीलिंग हो रही है। छींकों के साथ साथ आंखों में से भी पानी आ रहा है, छींकते छींकते जो नाक के मार्जिन है, जो नॉस्ट्रल्स हैं, तो इनमें भी एक जलन हो गया है। नाक पोंछने के टाइम पे भी नाक के मार्जिन में एक जलन की फीलिंग हो रही है, बर्निंग हो रही है, क्योंकि इतनी ज़्यादा छींकें आई हैं।
तो ऐसी जब समस्या होती है तो एलियम सेपा एक बहुत अच्छी मेडिसिन है जिसका प्रयोग आप कर सकते हैं। जब शाम हो तब प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, वार्म रूम में या आप अगर सडनली किसी रूम में जा रहे हैं जहाँ सब कुछ बंद है, क्लोज्ड है, वहाँ पे आपको प्रॉब्लम ज़्यादा लग रही है। वहीं ओपन एयर में जाएंगे, खुली हवा में जाएंगे तो थोड़ा सा बेटर फील करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी जैसा जलन वाला पानी नाक से आ रहा है, वाटरी बर्निंग डिस्चार्ज आपको हो रहा है, तो एलियम सेपा 30 पोटेंसी में कुछ इसकी डोजेस आप ले सकते हैं और ऐसे सिम्टम से आप अपने आप को रिकवर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी चार बेहद महत्वपूर्ण दवा जो आपको मदद कर सकती है अगर ऐसे आपको सिम्टम्स या लक्षण होते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया आपने इसको पसंद किया है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोग मिस नहीं करें। अगर आप चाहते हैं मेरे से अपॉइंटमेंट बुक करना, जाएं मेरे वेबसाइट dr arpana dot com पे और वहां बड़े ही आसानी से आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आपको जिस टाइम पे अपना अपॉइंटमेंट चाहिए, जिस दिन आपको अपना अपॉइंटमेंट चाहिए, हमारे अवेलेबल टाइम स्लॉट्स में से आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मेरे ऑफिस के WhatsApp नंबर पे WhatsApp के माध्यम से भी मैसेज भेज सकते हैं, वहाँ पे भी आप लोगों को अपॉइंटमेंट की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। ऐसी ही और भी जानकारी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उन्हें अवश्य देख लें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.